सौरभ विष्णु का पदयात्रा शुरू होने वाला है।
जमशेदपुर जहां लोकतंत्र की व्यवस्था है ही नहीं, जहां आप सभी का तृतीय मताधिकार पिछले पचहत्तर वर्षों से दमन हो रहा है, जहां तृतीय मताधिकार के बारे में ना ही युवाओं को पता है और ना ही यहाँ की महिलाओं को और ना ही यहाँ पे मौजूद तमाम लोगों को।
वह
जो लोग तृतीय मताधिकार के बारे में जानते भी हैं वो इस बात से विचलित है कि तृतीय मताधिकार के बाद अगर यहाँ पे मेयर साहब बैठ गए तो क्या सच में ऐसा ही सुचारू रूप से हमारा शहर रहेगा जैसा है। परंतु उन्होंने विचलित होकर परिणाम से घबराया नहीं। उन्होंने एक रैली और एक सोच को एकत्रित कर उठा और उन्होंने यहाँ हम सबके सामने लिख दिया कि तीसरे मताधिकार का मैं भी हूँ चौकीदार। भैया यहाँ आए मंच पर,
सुनाई नहीं दे रहा भाई। हम बनेंगे चेयरमैन, हम बनेंगे चेयरमैन, हम बनेंगे चेयरमैन। जय हिंद, जय जमशेदपुर, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
बोल रहे हैं आप सब नेतृत्व कर रहे हैं। आप सभी को बता दें कि सौरभ विष्णु जी यहीं जमशेदपुर में जन्म लिए और यहीं पर अपने शिक्षा को ग्रहण किए। शिक्षा ग्रहण करने के बाद वो यहाँ से बाहर गए और वहाँ पे उन्होंने बीस वर्ष बिताया। उसके बाद वो जब जमशेदपुर वापस आए तो यहाँ की स्थिति देखकर वो बहुत।
तीसरे मताधिकार का मैं भी चौकीदार हूँ, यह स्लोगन भले ही सौरभ विष्णु जी ने शहर में बैनर में लिखा है, लेकिन इसका हक एक्चुअली में है तो जमशेदपुर के तमाम जनता जो लगातार इस विषय के ऊपर कभी चर्चा ही करते हैं, ना ही इस विषय का कभी जानकारी प्राप्त करते हैं और ना ही इस विषय के लिए कभी वह अपने प्रतिनिधि, चाहे विधायक हो, संसद हो, इससे सवाल सवाल उठाने का ही कोशिश करते हैं। विधानसभा में भी इस विषय का सवाल नहीं उठाया गया है, लोकसभा में भी नहीं उठाया गया। कारण क्या है उसका? मैं दिनेश श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं आपका अपना A D Live. एक तरफ कॉरपोरेट, एक तरफ राजनेता और पूरे राजनेता और कॉरपोरेट में बीच में वह जनता। कॉरपोरेट उस लॉबी में काम करता है कि उसको किसी भी प्रकार का डिस्टरबेंस नहीं हो।
विधायक संसद को इस विषय में किसी भी प्रकार का सवाल उठाने के लिए कॉरपोरेट कभी भी उनको मजबूर नहीं करता है। नया नया युवा आ रहे हैं, नया नया युवा प्रतिनिधि आ रहे हैं और उस समस्या को हर प्लेटफॉर्म में लेके जा रहे हैं। और इसी विषय को लेकर सौरभ विष्णु जी ने अभियान चालू कर दिया है, जिसका अभियान आप ज़रूर देखते होंगे, पूरे चौक चौराहे में बैनर में वह लिखा हुआ है। और इसी विषय में सौरभ विष्णु जी से बात करते हैं।
तीसरे मताधिकार को किस तरह से लागू किया जाए, तो उसको ऐसे इस तरह से लागू करना चाहिए जिसको लागू करने से कॉरपोरेट का भी नुकसान नहीं हो, शहर का भी नुकसान नहीं हो, हम जनतावासी का भी नुकसान नहीं हो। उसका एक युक्ति हम लोगों ने निकाला है जिसमें हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि डी सी जो है, जो इंडस्ट्रियल टाउन का अब जो रूपरेखा तैयार हुआ है उसमें डी सी को चेयरमैन बनाया गया है कि डी सी हमारे शहर के चेयरमैन रहेंगे और चेयरमैन मेयर के पद के बराबर है। तो अब जनता का मांग ये है, हम लोगों का मांग ये है कि डी सी जो है वो सरकार के व्यक्ति हैं, वो एक इलेक्टेड व्यक्ति हैं, सेलेक्टेड, वो एक सेलेक्टेड व्यक्ति हैं, इलेक्टेड नहीं है। तो हम लोग को इलेक्टेड व्यक्ति चाहिए, एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जो हम लोगों के द्वारा चुना गया हो, जिसको हम लोग शीर्ष पद पर बैठाएंगे और वो व्यक्ति जो होगा इस शहर का चेयरमैन बनेगा और उसी के नेतृत्व में इंडस्ट्रियल टाउन का गठन होगा। तो ये करने से हमको तीसरा मताधिकार भी मिल जाएगा। इसमें किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए क्योंकि इंडस्ट्रियल टाउन का रूपरेखा बना जा चुका है, उसमें शहर के विभिन्न वर्ग से अलग अलग जो लोग हैं जो उनको नामांकित दिया जाएगा, कला के क्षेत्र से, खेल के क्षेत्र से, आपको सोसाइटी के क्षेत्र से, एम एल ए, एम पी सारे लोग उसमें रहेंगे। तो उसमें जनता का, हम लोगों का चुना हुआ जो है वो चेयरमैन रहेगा। ये हमारा मांग है, ये हम लोगों का मांग है।
इस विषय को जनता के पास लेके जाने के लिए आपने क्या क्या तैयारी की है?
देखिए, जनता का ही मुद्दा है ये और जनता समझ रही है आप कि भाई अगर शहर में हम लोग को किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, पानी का प्रॉब्लम है, बिजली का प्रॉब्लम है, शिक्षा का प्रॉब्लम है, स्थानीय नौकरी का प्रॉब्लम है, तो सालों साल से ये समस्या दूर क्यों नहीं हो पा रहा है? ये समस्या इसलिए नहीं दूर पा रहा हो पा रहा है कि सत्ता हम लोग के पास नहीं है। तो जनता भी जान रही है कि अब सत्ता को अपना हाथ में लेने का समय आ गया है। अब हम लोग इंडस्ट्रियल टाउन का गठन हो रहा है तो हम लोग उसमें जो मेयर है वो अपना चुन लेंगे, तो इससे सत्ता जनता का हाथ में आ जाएगा। एक बार जनता के हाथ में सत्ता आ जाएगा तो फिर प्रोग्रेसिव Politics में सबको आ, सबका कल्याण ही होता है, किसी का नुकसान नहीं होता है। इसमें टाटा कंपनी का भी कोई नुकसान नहीं होगा, इसमें प्रशासन को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए और जनता का तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। आ रहा है जमशेदपुर में इंडस्ट्रियल टाउन बन रहा है, वो पारित हो चुका है। अब हम लोग इंडस्ट्रियल टाउन में जो चेयरमैन है, चेयरमैन हम लोग अपना चुनेंगे, हम लोग अपना चेयरमैन चुनेंगे तो इमीडिएटली सत्ता हम लोग के हाथ में आ जाएगा। हम लोग के हाथ में साथ में सत्ता आ जाएगा तो फिर हम लोग अपना निर्णय खुद ले सकेंगे कि कोई एरिया में पानी आएगा तो कितना बार आएगा, बिजली कटेगा तो क्यों कटेगा, कोई स्कूल बंद होगा तो क्यों बंद होगा, खुलेगा नया तो कहाँ खुलेगा, स्थानीय नौकरी कितना रहेगा, आपको हर तरह का ये तो हम लोग चुन पाएंगे ना। वो मेयर, वो चेयरमैन ठीक से काम नहीं करेगा, जनता उसको वोट देके हटा देगी, फिर उसके बाद हम लोग दूसरा चेयरमैन चुन लेंगे। तो ये जो बार बार नया आदमी चुनने का प्रक्रिया है हम लोगों का है, ये लोकतंत्र का प्रक्रिया है, हम लोग इस प्रक्रिया में काम करेंगे।
तो इसमें इसमें अभी रुकावट कहाँ पर है, किस जगह में रुकावट है?
इसमें बस इसी में रुकावट है कि डी सी को हम लोग जो है डी सी का पद को हम लोग नहीं मानेंगे चेयरमैन के लिए। यहाँ डी सी का कोई डायरेक्ट विरोध नहीं है, डी सी तो आएंगे और जाएंगे, नए नए डी सी आएंगे जाएंगे, और जनता का प्रतिनिधि जनता के बीच से निकलेगा। इसमें बस यही एक बाधा है कि चेयरमैन का पोजीशन अब हम लोगों को चाहिए। हम कहते हैं कि हमको चेयरमैन बनना है। ये सारे लोग का एक ही मुद्दा है कि हम बनेंगे चेयरमैन, नहीं चाहिए सरकारी मैन, हम बनेंगे चेयरमैन।
इसके लिए सरकार के तरफ से आप क्या कहना चाहिए? सरकार आपको कैसे करके जनते जमशेदपुर की जनता को हेल्प करे, वो कहाँ पर वो हेल्प कर सकती है?
सरकार को यह बस यही करना है कि जो जनता का जो हक है उनको दे दे। मतलब जो मेयर का, जो चेयरमैन का पोजीशन जो है वो डी सी को नामांकन किया गया है कि डी सी बनेंगे, उसमें बदलाव लेके आए कि डी सी नहीं बनेंगे और यहाँ जनता का सीट है, इसमें जनता लड़ेगी।
तो क्या फाइनल हो गया कि डी सी ही बनेंगे चेयरमैन?
डी सी का ही फाइनल है कि डी सी इसके मुखिया रहेंगे, तो डी सी सरकारी आदमी मुखिया नहीं रह सकते।
अच्छा, तो एक चीज़ बताइए, एक तो हो गया तो नॉमिनेट हो गया डी सी, अगर सरकार इस चीज़ को नहीं मानती तो आप एक तो क्या आंदोलन करेंगे?
आंदोलन तो आज से शुरू हो चुका है, बारिश बारिश में भी सैकड़ों लोग हैं।
आंदोलन करेंगे
अभी थोड़ा आंदोलन ही इसका उपाय है।
और और इसका क्या उपाय है? और
आंदोलन शांतिपूर्व आंदोलन होगा यहाँ।
क्या न्यायालय के माध्यम से भी हो सकता है?
हम लोग अपना हक, देखिए न्यायालय के माध्यम से जो न्यायालय को कहना होगा करेगा, लेकिन हम लोग को जनता जनता का प्रतिनिधि होने के में मेरा कुछ दायित्व बनता है कि हम किस तरह से जनता को प्रतिनिधित्व करते हैं, किस तरह से जनता क्या मेरा बात समझ रही है। तो अब हम लोग जनता के पास जाएंगे, डोर टू डोर जाएंगे, सड़कों पे चलेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे और इस चीज़ को विरोध करेंगे। अब शहर को वापस अपना हाथ में लेने का समय आ गया है।
शहर को वापस अपने हाथ में लेने का समय आ गया है। चेयरमैन में जो जनता के द्वारा जिताए गए प्रतिनिधि उनको ही चेयरमैन बनाया जाए, ना कि सरकारी अधिकारी उसका प्रतिनिधि करे।
जी।
और यही सवाल है और ये सवाल का जवाब जनता जरूर खोजेगी। लेकिन सौरभ विष्णु जी आपको अवेयरनेस कराने के लिए आज से यह आंदोलन कर रहे हैं। भीषण पानी में भी उनके साथ युवा के टीम है जो हर वक्त उनके साथ रहते हैं। लेकिन सौरभ विष्णु जी को और मेहनत करना पड़ेगा, जमशेदपुर को और युवा को इकट्ठा करना पड़ेगा, लेकिन रिजल्ट देर से सही लेकिन आएगा ज़रूर, या सौरभ विष्णु जी का कहना है। A D live video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। A D live को पूरी टीम की ओर से सभी को धन्यवाद। जोहार।
सौरभ विष्णु जिंदाबाद।